तो दोस्तों, हमारी राय में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। मैं हूं राजीव। तो एक वीडियो आज सोशल मीडिया में काफी वायरल हो रहा है, जिसमें एक भगवाधारी महंत खुलेआम भरी भीड़ में मुस्लिम महिलाओं के खिलाफ गंभीर अपराध करने की धमकी दे रहा है। हम इस घटिया इंसान के इस घटिया वीडियो को यहां नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन उसके चेहरे को आप कुछ फोटोग्राफ्स के जरिए जरूर पहचान लीजिए। दरअसल इस भगवाधारी का जो वीडियो वायरल हो रहा है वो वीडियो 2 अप्रैल का बताया जा रहा है। इसमें दिख रहा शख्स एक महंत है जिसने उत्तर प्रदेश के सीतापुर में एक मस्जिद के बाहर कथित तौर पर मुस्लिम महिलाओं के अपहरण और बलात्कार की धमकी दी है। वीडियो में दिखाई दे रहा ये शख्स बाकायदा लाउडस्पीकर से ये ऐलान कर रहा है कि अगर कोई मुस्लिम इस इलाके में किसी लड़की को परेशान करता है तो वो मुस्लिम महिलाओं का अपहरण कर लेगा और सार्वजनिक रूप से उसका बलात्कार करेगा। हद तो यह है कि जब ये तथाकथित महंत इतनी नीचता भरी धमकी दे रहा है तो वहां इकट्ठा हुई भीड़ जय श्री राम के नारे लगाकर उसका जय जयकार कर रही है और उसकी कार के पीछे कुछ पुलिसकर्मी भी खड़े हैं जो बड़े आराम से इस hate speech के नए नमूने को सुन रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस महंत का नाम बजरंग मुनि दास है, जो खैराबाद कस्बे के महर्षि लक्ष्मण दास उदासीन आश्रम का है। इस शख्स ने नवरात्रि और हिंदू नववर्ष के अवसर पर एक जुलूस निकाला था। इस महंत पर आरोप है कि जब जुलूस एक मस्जिद के पास पहुंचा तो इस व्यक्ति ने लाउडस्पीकर पर नफरती भाषण देना शुरू कर दिया। वो कह रहा है, मैं आपको पूरे प्यार से ये कह रहा हूं कि अगर खैराबाद में एक भी हिंदू लड़की को आपके द्वारा छेड़ा गया तो मैं आपकी बेटी और बहू को आपके घर से बाहर लाऊंगा और उसके साथ बलात्कार करूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद यही कहा जा सकता है कि welcome to new India. जी हां, ये मोदी जी का बनाया गया न्यू इंडिया ही है जहां hate speech देने वालों की जय जयकार होती है, जहां जहर भरी जुबान बोलने वालों का स्वागत होता है। चलिए बढ़े आगे, एक और वीडियो देखिए। ये नजारा इंदौर एयरपोर्ट के बाहर का है दोस्तों, और जिस शख्स का स्वागत हो रहा है वो कोई फिल्म स्टार, नेता, ओलंपिक मेडलिस्ट या चैंपियन नहीं है, बल्कि ये है एक आरोपी जिसका नाम है कालीचरण। जी हां, कालीचरण ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में पिछले साल धर्म संसद में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के खिलाफ अपशब्द कहे थे, जिस पर छत्तीसगढ़ में एफआईआर दर्ज हुई थी और कालीचरण न्यायिक हिरासत के तहत रायपुर जेल में 3 महीने तक रहा। हाल ही में उसे जमानत मिली है, जिसके बाद कालीचरण इंदौर पहुंचा और यहां उसका स्वागत इस तरह किया गया जैसे कोई महापुरुष आया हो। उसके समर्थकों ने स्वागत के दौरान धारदार हथियार भी भेंट किया, जिसे उसने खुलेआम लहराया। दुनिया भले 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस मनाए, लेकिन गांधी के अपने देश में उन्हें अपमानित करने वाले इसी तरह की हिंसा दिखाते रहेंगे। हिंसा के ये अलग-अलग नमूने अब जगह-जगह देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, खासकर बीजेपी शासित राज्यों में।
सबसे पहले आपको जो जिस वीडियो का हमने जिक्र किया था महंत का, वो भी बीजेपी शासित उत्तर प्रदेश के सीतापुर का है और जहां मोदी जी और योगी जी ने दोनों ने चुनाव के दौरान कानून का राज होने, अपराधियों के डरने और माफिया पर बुलडोजर चलाने की बात कही थी। ज्यादा पुरानी बात नहीं है, लेकिन उनकी नाक के नीचे एक शख्स सरेआम मुस्लिम महिलाओं के खिलाफ आग उगल रहा है। इस महंत के वीडियो को फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर ने अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया और सीतापुर पुलिस और यूपी पुलिस को टैग करके बताया कि इस वीडियो में क्या कहा गया है। और ये वीडियो 2 अप्रैल को शीशे वाली मस्जिद के नज़दीक खैराबाद सीतापुर में बना है। 8 अप्रैल को भी मोहम्मद जुबैर ने एक नए एंगल से इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है कि इसमें कितने पुलिस वाले दिख रहे हैं। hate speech का वीडियो खूब वायरल हो रहा है और लोग इस वीडियो पर आक्रोश प्रकट कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, सरेआम रेप की धमकी के बिना नवरात्र का सफल समापन और कैसे हो सकता था। सुन लीजिए वीडियो, सुन लिया, जाइए अब कन्या पूजन की तैयारी कीजिए। वही एक अन्य ने कमेंट किया, खुलेआम ऐसी धमकी दे रहा है ये तथाकथित महंत, ऐसे अपराधियों से ही हिंदू धर्म को सबसे बड़ा खतरा है। कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को टैग करते हुए सवाल किया है कि सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने वाले और महिलाओं को लेकर गंदी टिप्पणी करने वाले लोगों पर आपकी सरकार द्वारा कब कदम उठाया जाएगा। और एक और ट्विटर हैंडल से कमेंट आया, नया भारत मुबारक हो, ये हिम्मत कहां से आती है, क्या सरकार बहादुर। कोई कमेंट? लोगों में बढ़ते आक्रोश को देखते हुए पुलिस ने जांच कर कार्रवाई करने की बात कही है। दोस्तों, सीतापुर पुलिस की ओर से भी ट्वीट लिखा गया है कि अपर पुलिस अधीक्षक उत्तरी द्वारा जांच प्रचलित है, प्राप्त तथ्यों एवं साक्ष्यों के आधार पर नियमानुसार विधिक कार्यवाही सुनिश्चित की जाएगी। तो सवाल यह है कि क्या पुलिस इंतजार कर रही थी कि इस hate speech पर पहले समाज से नाराजगी का इजहार हो, फिर वो कोई कदम उठाए? जिन पुलिस वालों की मौजूदगी में महंत ने वो धमकी कथित तौर पर दी, क्या उन पुलिसकर्मियों पर सरकार कोई एक्शन लेगी? बड़ा सवाल है दोस्तों। ऐसे hate speech समाज में अलग-अलग जगहों से आप सुन रहे होंगे। सोशल मीडिया का जमाना है, आप तक ऐसे hate speech, ऐसी भावनाएं, ऐसी दुर्भावनाएं, लोगों के बीच जिस प्रकार से नफरत फैलाने की कोशिश हो रही है वो पहुंचाई जा रही हैं। इससे बचिए और ऐसी चीजें आती हैं तो तत्काल पुलिस को इन्फॉर्म कीजिए, यही हम चाहते हैं। और आपने ध्यान से सुना इस कार्यक्रम को, आपको तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। फिर लेकर आएंगे किसी और ज्वलंत मुद्दे के साथ हम कुछ और खबरों के साथ, कुछ और घटनाओं पर हमारी राय रखने के लिए। नमस्कार।